हेलो दोस्तों, एक बार फिर से स्वागत है आप सभी का नई रेसिपी में। आज की इस रेसिपी में आप सभी को बताने वाला हूँ कि आप बिना मावा, बिना दूध और बिना मिल्क पाउडर के आसानी से बर्फ़ी कैसे बना सकते हैं। बहुत ही टेस्टी और बहुत ही जैसे मावा का टेक्सचर होता है वैसे सेम टू सेम हम बनाएंगे। वीडियो को लास्ट तक देखते रहिए और वीडियो को लाइक ज़रूर कर दे। तो चलिए फिर बनाना स्टार्ट करते हैं।
हेलो दोस्तों, एक बार फिर से स्वागत है Soni kitchens में। अगर आपको हमारी वीडियोस अच्छी लगती हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बगल में जो घंटी वाला बटन है उसको जरूर दबा लें, ताकि हमारी जो आने वाली हलवाई वाली वीडियोस हैं वो आप सभी को मिलती रहे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं।
तो इसके लिए सबसे पहले हमें चाहिए एक पैन या फिर कढ़ाई या फिर आप कुछ भी ले सकते हैं। गैस पे मैंने रखा है, गैस का फ्लेम बिल्कुल लो है। इसमें हम डालेंगे आधा कप घी। घी को मैंने मेल्ट करके डाला है, थोड़ा सा ये गर्म था इसलिए मेल्ट है, इसलिए मैंने इसमें आधा कप अभी डाला है। और आधा कप डालने के बाद जब घी थोड़ा सा गर्म हो जाए तो इसमें हम ऐड करेंगे एक कप मैदा। एक कप मैदा मैंने ऐड किया है। आप चाहो तो सेम रेसिपी आप गेहूं के आटे से भी बना सकते हो, जैसे नॉर्मली गेहूं का आटा जो घर में रोटी बनाते हैं ना, उस आटे से भी बना सकते हो। यहाँ पे मैंने मैदा यूज़ किया है। अब मैदे को हम क्या करेंगे, अच्छे तरीके से भुनना है हमें। तो घी आई थिंक मुझे कम लग रहा है, लेकिन अगर आपको ज़्यादा घी पसंद है तो आप ज़्यादा भी डाल सकते हैं, लेकिन मैंने कम ही डाला है। जितना भी हलवाई डालते हैं उस हिसाब से मैंने थोड़ा सा कम डाला है, हलवाई के हिसाब से थोड़ा सा घी कम डाला है। हलवाई तो जितना मैदा होता है उतना ही घी डालते हैं, और यानी कि जो बेसन मैदा जो भी वो बर्फ़ी बना रहे हैं तो जितना क्वांटिटी बेसन की होती है, मैदे की होती है, उतना ही वो घी भी डालते हैं। तो मैंने यहाँ पे घी थोड़ा सा कम डाला है हलवाई के हिसाब से। मैंने जो मैदा है 150 ग्राम लिया है और घी मैंने 110 ग्राम मतलब 110 ग्राम के करीब मैंने इसमें घी डाला है। अब हम क्या करेंगे, जैसे जैसे इसको हम भूनते जाएंगे, दो से तीन मिनट होते गए हो रहे हैं उसको भूनते हुए, तो इसमें से घी जो है वो अपने आप निकलने लग गया है। देखिए जैसे जैसे भुनता जाएगा तो इसमें से घी अपने आप निकलता जाएगा, और जैसे जैसे ये बिल्कुल परफेक्ट भुन जाएगा तो इसमें से काफ़ी ज़्यादा घी रिलीज़ होने लग जाएगा। ये देखिए इस तरीके से। तो इसको हमें लो फ्लेम पे करीब पाँच से सात मिनट के लिए भूनना है। इसका हमें बहुत ज़्यादा कलर जो है वो चेंज नहीं करना है, बस थोड़ा सा कलर चेंज करना है, थोड़ा सा ब्राउन करना है, बहुत ज़्यादा नहीं करना है इसको ब्राउन। आप चाहो तो नॉर्मल वाइट भी रख सकते हो बहुत ज़्यादा, लेकिन हम ज़्यादा वाइट नहीं रखेंगे। थोड़ा सा जो कलर है वो चेंज हो चुका है, भुन भी चुका है, कच्चा टेस्ट दूर हो चुका है इसके अंदर का, बिल्कुल अब कच्चा नहीं है। अगर फिर भी आपको लगता है कि कैसे पता करें कि ये भुन चुका है, तो आपने हल्का सा अपने हाथों में पानी लेना है और उसको ऐसे छिड़क के देखना है। इसमें अगर छन छन की आवाज़ आ रही है, जैसे ऑयल में पानी डालते हैं तब आती है ना, गरम गरम तेल में जब पानी डाल देते हैं वैसे ही आवाज़ आती है, तो वैसे ही आवाज़ इसमें आएगी। तो अगर ऐसी आवाज़ आ रही है तो ये बिल्कुल रेडी है। तो ये बिल्कुल रेडी है। इसको एक दो मिनट तक चलाएं और उसके बाद साइड में रख दें। अब हम इसमें बनाएंगे, दूसरे पैन में चाशनी बनाएंगे।
चाशनी बनाने के लिए हमें यहाँ पे एक कप चीनी चाहिए। एक कप चीनी के लिए मैंने यहाँ पे आधा कप पानी डाला है। आधा कप पानी और एक कप चीनी डालना है। जितना हमने मैदा यूज़ किया था उतना ही हमें चीनी यूज़ करना है। आप देख सकते हैं एक कप से मैंने थोड़ा सा कम डाला है। थोड़ा सा कम इसलिए डाला है क्योंकि मैदा जो था 150 ग्राम था, तो 150 ग्राम ही मैंने इसमें चीनी भी डाला है। तो इस हिसाब से आप अपने हिसाब से इसमें डाल सकते हैं 150 ग्राम या फिर इससे भी ज़्यादा हलवाई डालते हैं वैसे तो, लेकिन आप थोड़ा सा कम भी डाल सकते हैं अगर आपको कम पसंद है तो। मैंने कम ही डाला है, आप इतना डालें तो बिल्कुल परफेक्ट रहेगा। चाशनी में एक बार उबाल आ जाएगी तो हमारी जो चाशनी है वो बिल्कुल रेडी हो जाएगी। चाशनी चीनी के घुलने तक का हमें वेट करना है। चाशनी जो है वो उबल चुकी है। चाशनी में हमें सिर्फ इसको 10 से 15 सेकंड तक ऐसे उबालना है। उसके बाद इसमें हल्की सी एक तार बनने लग जाएगी। आप देखेंगे तो ये देखिए एक तार आपको बनते हुए दिखाई दे रही है। जब एक तार बिल्कुल अच्छे से बन जाए, मतलब अच्छे से तार बननी चाहिए, बहुत ही पतली तार ना हो, बिल्कुल अच्छे से स्ट्रॉन्ग तार हो, तो तार जब बन जाए तो गैस हम बंद कर देंगे और ये पैन हम साइड में करेंगे। और यही जो चाशनी है वो हमें डालना है इसमें जो हमने मैदा भून के रखा है ना। गैस बिल्कुल बंद रखना है, गैस ऑन नहीं करना है, गैस बंद है। और ये जो चाशनी है ये हम अपने भुने हुए मैदे के अंदर डाल देंगे। सारी की सारी चाशनी मैंने इसमें डाल दी है और इसको फटाफट से हमें मिक्स करना है। और मिक्स करते हुए इसे हमें ठंडा करना है, मतलब अब हमें इसको ठंडा ही करना है सिर्फ। अब जैसे जैसे हम इसको मिक्स करते जाएंगे ठंडा होता जाएगा और जैसे जैसे ये बिल्कुल ठंडा होता जाएगा हमारी जो बर्फ़ी है वो सेट होने स्टार्ट हो जाएगी, मतलब थिक होने लग जाएगी और भी ज़्यादा। अभी तो बहुत ज़्यादा गर्म है इसलिए बिल्कुल लिक्विड की तरह है। अब इसको जैसे जैसे हम ठंडा करेंगे तो ये काफ़ी बढ़िया से सेट होने लग जाएगी। तो एक दो मिनट तक ऐसे ही इसको चलाते जाना है और बीच में आप छोड़ भी सकते हो, जैसे फिर से छोड़ दिया और दो तीन मिनट के बाद फिर से इसको चलाया थोड़ा सा। थोड़ी सी इलायची का पाउडर अभी तक मैंने नहीं डाला था तो मैं डाल देता हूँ इसमें। इलायची का पाउडर से काफ़ी बढ़िया टेस्ट आता है, तो इलायची का पाउडर या फिर केवड़ा वाटर वगैरह आप इसमें डाल सकते हो। इलायची का पाउडर डाल के इसको मिक्स कर देना है। उसके बाद हमें इसको छोड़ देना है दो चार मिनट के लिए ताकि बिल्कुल ये ठंडा हो जाए, नॉर्मल पे आ जाए, मतलब नॉर्मल नहीं, थोड़ा सा थोड़ा सा गर्म रहे बस। तब तक हम क्या करेंगे, हम बर्फ़ी के लिए ट्रे रेडी करेंगे। आप चाहे तो कोई ट्रे ले सकते हो या फिर इस तरीके का केक टिन तो सभी के पास होता है तो आप ये भी ले सकते हो, या फिर नॉर्मली कोई भी थाली वगैरह आप यूज़ कर सकते हो। इसके अंदर मैंने बटर पेपर लगाया है। इसकी हाइट थोड़ी सी ज़्यादा होती है ना तो थोड़ा सा निकालने में प्रॉब्लम होती है, तो इसीलिए मैंने बटर पेपर लगाया है ताकि अपने आप जो बर्फ़ी है वो आराम से निकल के आ जाए। तो बटर पेपर मैंने पहले ऑयल लगाया, उसके बाद बटर पेपर लगाया, उसके ऊपर से मैं कटे हुए पिस्ता और बादाम डाल रहा हूँ ताकि बिल्कुल बर्फ़ी के ऊपर चिपक जाए। अब ये देखिए बिल्कुल, तो करीब पाँच मिनट हो चुके हैं। पाँच मिनट में बिल्कुल ये ठंडी हो चुकी है, मतलब अभी थोड़ा सा गर्म है। अगर बिल्कुल ठंडी हो गई होती तो बहुत ज़्यादा टाइट हो गई होती अब तक, तो अभी ठंडी बिल्कुल नहीं हुई है हमारी बर्फ़ी। तो इसको हम अभी बहुत ज़्यादा ठंडा नहीं करेंगे, अब इसको हम डाल देंगे फटाफट से अपने केक टिन में। ये देखिए तो इस तरीके से हमें इसमें सेट कर देना है, सारा सारा हम इसमें डाल देंगे। और थिकनेस आप अपने हिसाब से रख सकते हो, अगर आपको बहुत ज़्यादा मोटी बर्फ़ी नहीं पसंद तो आप इसमें कम डाल सकते हो और बाकी अलग भी रख सकते हो या फिर बड़ी ट्रे ले सकते हो आप। तो इस तरीके से ऊपर से आपको सेट कर देना है और सेट करने के बाद इसको हमें एक से दो घंटे के लिए हमें रखना है। बस ऐसे ही नॉर्मल टेम्परेचर पे आपने रख देना है ताकि ये बिल्कुल सेट हो जाए। उसके बाद हम देखेंगे करीब दो घंटे के बाद, तो दो घंटे हो चुके हैं, काफ़ी बढ़िया से जो हमारी बर्फ़ी है वो सेट हो चुकी है। तो बर्फ़ी सेट होने के बाद इसे हम निकाल लेंगे, ज़ोर से इसको ऐसे पटक देंगे ना तो ये देखिए अपने आप ही जो बर्फ़ी है वो निकल के आ जाएगी। ये देखिए बटर पेपर लगा हुआ था इसलिए बहुत आसानी से बर्फ़ी निकल जाती है। अब इसको हम कट कर लेंगे जैसे भी पीसेस आपको पसंद हो। इसको आप बहुत ज़्यादा देर के लिए ना रखें, ना तो हो सकता है कि बहुत ज़्यादा आपने चाशनी गाढ़ी रखी हो तो बहुत ज़्यादा हार्ड हो जाए। जितनी ज़्यादा चाशनी गाढ़ी होगी उतनी ज़्यादा हार्ड हो जाएगी। तो इसलिए चाशनी अगर हो सकता है कि आपने ज़्यादा गाढ़ी कर दी हो तो एक घंटे के बाद आपको चेक ज़रूर कर लेना है कि हमारी जो बर्फ़ी है वो कितनी ज़्यादा टाइट हो चुकी है। तो देखिए टेक्सचर जो है बिल्कुल मावा बर्फ़ी वाला ही लग रहा है, खाने में बिल्कुल परफेक्ट बर्फ़ी है। आप आसानी से इसको घर में सिर्फ एक कप मैदे से बना सकते हो, बहुत आसानी से बन जाती है। तो मैं आपको तोड़ के दिखाता हूँ, काफ़ी बढ़िया जो टेक्सचर है इसके अंदर से सॉफ्टनेस आपको दिखाता हूँ। ये देखिए बहुत ज़्यादा सॉफ्ट है बर्फ़ी अंदर से। तो ये रेसिपी दोस्तों कैसी लगी कमेंट करके ज़रूर बताइए। अगर अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक ज़रूर करें और हाँ हमारे वीडियो को शेयर ज़रूर करें। Thank you so much guys, मिलते हैं।
दोस्तों वीडियो आपको कैसी लगी कमेंट करके जरूर बताइए और अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब करके घंटी वाला जो बटन है उसको जरूर दबा लें ताकि आपको हमारी आने वाली हलवाई वाली जो वीडियोस है वो आप सभी को मिलती रहे। Thank you so much, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।